हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो और यूटूब चैनल आज का ये वीडियो होने वाला है होंडा CB150R के फीचर स्पैसिफिकेशन और लाउंच डेट की डीटिल्स की बारे में बहुत सारे लोग मैं खुद भी इस बाइक का इंतजार कर रहा था कि कब ये ओफिचली इंडिया में लाउंच होगी क्योंकि होंडा CB150R अल्रीडी आदर कंटर्स में लाउंच हो चुकी है तो चलिए जानते है कि कब ये इंडिया में लाउंच होगी ओफिचली और कब से हम इस बाइक को इंडिया की सोड़कों पे चला सकते है इसकी डीटेल्स और साथी कुछ ऐसे डिसाइडन ट्रेज भी जानते है इस बाइक के वीडियो की एंड में तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए होंडा CB150R की स्पेसिफिकेशन और फीचर्स आपको पसंद और शुरली एट्रेक करने वाले हैं क्योंकि 150 सेगमेंट की ये बहुत प्रिमियम बाइक होने वाले है होंडा CB150R के इंज इंजन मिलेगा जो प्रोड्यूस करेगा 20 PS का पावर एंड 15 न्यूटन मेटर का टॉर्प इंडिया में होंडा CB150R BS6 कंप्लाइंट इंजन के साथ लाँच होने के कारण इस बाइक की पावर में हमें थोड़ा सा डिफरेंस मिल सकता है जो की 1 या 2 PS से रिडियूस होगा या इंजन की 18-19 PS का पावर शूरली हमें इस बाइक से मिलने वाला है होंडा CB150R की माइलेज के अगर हम बात करते तो कंपनी क्लेम करती है कि इस बाइक से हमें 40-45 kmpl का माइलेज मिलेगा बट हम अगर इस बाइक को सिटी में राइट करते है तो 35-38 kmpl का माइलेज मिलेगा और ह बाइवे पर अगर हम राइट करते है तो 43 kmpl तक का माइलेज मिल सकता है जो कि डिपेंड करता है अपने ड्राइविंग पर कि किस हिसाब से आप अपनी बाइक को ड्राइव करते है इस बाइक में हमें liquid cooling system भी मिलेगा और अगर gear transmission के हम बात करें तो 6-speed gearbox के साथ होगी ये ब available होगा जिससे के हम gears को smoothly up and down shift कर सकते है अब जानते हैं इस बाइक के suspension की बारे में तो Honda CB150R में हमें front में soya के 41 mm की UHD याने की upside down suspensions मिलेंगे और rear में हमें monoshock suspension मिलेंगे braking की बात करें तो इस बाइक में हमें dual disc brake मिलेंगे जो की dual channel ABS के साथ होगे size के हम बात करते हैं तो 296 mm का front disc होगा और 220 mm का rear disc होगा Honda CB150R में हमें fully digital instrument console मिलेगा जो indicate करेगा clock, speedometer, tachometer, odometer, ABS, low fuel warning, warning light, low battery warning, low oil indicator ये सारे features Lights के ओर देखे तो इस बाइक के lights काफी premium है, headlight, tail light और साथ ही इसके side indicators सारे हमें LED में मिलने वाले है साथ ही इस बाइक में हमें split seat भी मिलने वाली है Honda CB150R के top speed के हम बात करें तो इस बाइक से हमें top end speed मिलेगा 120 से 130 km per hour अब जानते है Honda CB150R के dimensions के बारे में तो इस बाइक का length होगा 1973 mm, width होगी 822 mm, height होगी 1053 mm, ground clearance होगा 139 mm, seat height होगी 795 mm, और इस बाइक का wheelbase होगा 1296 mm इस बाइक के अगर weight के हम बात करते हैं तो इस बाइक का weight होगा 125 kg जो की 150cc segment में काफी हलकी होगी और इस से इस बाइक का fuel efficiency और power दोनों भी बढ़ सकते हैं अब जानते हैं इस बाइक के price और launch date के बारे में Honda CB150R की expected price होगी 140,000 एक showroom जो की on road 1,70,000 तक जा सकती है launch date की बात करें तो auto expert का कहना है कि ये bike launch होगी जुले या August 2020 के ending में या हो सकता है कि festive season यानि की दीवाली या Christmas में ये bike launch हो सकती है अब जानते हैं Honda CB150R की disadvantage के बारे में तो इस bike का सबसे बड़ा disadvantage होगा इस bike का fuel tank capacity जी हाँ दोस्तों इस bike की fuel capacity बहुत ही कम है जो की है 8.5 liters जिससे की आप इस bike को long distance travel पे लेके नहीं जा सकते जो की काफी बड़ा disadvantage होगा अगर हम इस bike को long tour या फिर long distance traveling के लिए लेते हैं तो ये थी full details, features और specification Honda CB150R के तो उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को like कीजे चैनल पे अगर आप नहीं हो तो subscribe कीजे साथी bell icon को भी दबा दिजे क्योंकि आने वाले सभी वीडियो की notification आपको मिलते रहे मिलते हैं आपसी अगले interesting वीडियो में till then bye bye take care